तो चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ मूली और भाटा का खट्टा सब्जी रेसिपी। बहुत ही परफेक्ट तरीके से आप इसे बहुत ही अच्छे से मूली और भाटा की सब्जी बन करके रेडी है। इसके लिए मैंने मूली इस और ये है भाटा मेरे पास। इसको मैं अच्छे से छील लूँगी और इस तरीके से कटिंग कर ले रही हूँ। देखिए राउंड शेप में जो बैगन का कलर है आप देख सकते हैं, ये वाला बैगन का टेस्ट बहुत ही अच्छा रहता है, जिसे भाटा भी बोलते हैं। इस तरीके से मैंने प्याज, मिर्ची, टमाटर सभी को अच्छे से कटिंग कर ली है और इधर बैगन को भी अच्छे से कटिंग कर ली है और मैंने ली है करी पत्ता। देखिए मूली भी अच्छे से कटिंग हो गया है। मैंने बैगन को अच्छे से धो ली है। अब ली मैंने कढ़ाई, फिर मैं इसमें डाल दी हूँ तेल। तेल गर्म होने पर मैं इसमें डाल दी हूँ जीरा, कच्चे मिर्ची, फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी प्याज। देखिए फिर इसमें हल्का चम्मच ला देंगे। फिर मैं इसमें डाल दूँगी मूली। इस तरीके से सभी मूली को ऐड कर देंगे। देखिए इस तरीके से मूली को डालने के बाद चम्मच की मदद से सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए मूली को डालकर इसमें अच्छे से चम्मच चला देंगे। फिर मैं इसमें डाल दूँगी भाटा। मूली को हल्का ही फ्राई करने के बाद इसमें बैगन को डाल करके और करी पत्ता को भी साथ में ऐड कर दी हूँ। अब चम्मच की मदद से इसको अच्छे से फ्राई करेंगे खोते हुए। चम्मच चलाते रहना बीच बीच में इस तरीके से। फिर मैं इसमें डाल दूँगी नमक स्वाद अनुसार, जब फ्राई हो जाएगा तो। फिर इसमें और चम्मच चला देंगे इस तरीके से। देखिए नमक डालने के बाद भी अच्छे से और फ्राई हो जाता है मूली, इसलिए मैं नमक पहले डाल दी हूँ। इस तरीके से अच्छे से चम्मच चलाना है। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी टमाटर। देखिए इस तरीके से यहाँ पर मैं मूली और भरटा की जो बैंगन की सब्जी है उसको खट्टा में बनाऊँगी। टमाटर को डाल करके इसको अच्छे से टमाटर को चम्मच चला देंगे, मिक्स कर देंगे सभी को इस तरीके से। देखिए इस तरीके से मिक्स करने के बाद टमाटर को भी अच्छे से पकने देंगे। फिर मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी पाउडर और इसको अच्छे से चम्मच चला देंगे।
देखिए, जब ये इस तरीके से अच्छे से फ्राई हो गया है और मूली भी पकने लगा है, टमाटर भी अच्छे से पक गया है, देखिए। तो फिर मैं इसमें ऐड करूँगी दही। देखिए, मैंने ली है दही, हल्का सा दही में बेसन डाल दी है और इसको इस तरीके से डाल देंगे सब्जी में दही को। पानी डालकर हल्का उसमें घोल देना है।